SS राज़ा मॉली की ब्लॉक बस्टर फिल्म, RRR से जूनियर, NTR और राम चरन के नाटू नाटू ने पिछले साल ओसकर अवोर्ड जीता था और अब 2024 में फिर से गाने का एक कैमियो हुआ बेस सोंग को प्रेजन करने के दोरान गाने के सीन्स को बड़ी स्क्रीन पर दिखाया गया जी हाँ 2024 में इस बार नाटू नाटू की एक बार फिर से धूम देखने को मिली जब अवोर्ड फंक्शन में बेस्ट सोंग की केटिगरी को प्रेजन करना था और उससे टाइम पर पी दिखा कर ट्रिब्यूट किया गया है भारतियों के लिए काफी गर्व भरा मुमेंट था ये जब लॉस एंजलीस में ऑसकर 2024 में नाटू नाटू को एक बार फिर से बड़ी स्क्रीन पर दिखाया गया ऐसेस राजमॉली की 2022 की पीरियड आक्शन फिल्म आरारार में जूनियर एंटियार और रामचरन लीड रोल में थे हर सिने प्रेमी के दिल में फिल्म के लिए खास जगा है ये फिल्म भारतिय सिनेमा को वैश्विक स्तर पले के गई और यहां तक की 2023 में बेस्ट गानी के लिए आसकर समेत कई इंटरनाशनल अवर्ड भी अपने नाम की इस गाने ने और अब जब भारतियों के लिए काफी प्राउड मोमिंट था जब आसकर अवर्ड में एक बार फिर से नाटू नाटू के धूम देखने को मिली एक साल बाद अकेडमी अवर्ड में आरारार को एक तारीफ ओर दी गई 96 अउसकर अवर्ड रखा गया और दफॉल गोई के अक्टर रयान गॉसलिंग और एमिली ब्लंट ने स्टेज समाला उन्होंने दुनिया भर के बहत्र इंस्टंट सीन वाली एक एडिटिट क्लिप तयार की जिसमें राम चरन और जूनियर एंटियार की पीरियड आक्शन फ पिल्मों में दुनिया के सबसे महान स्टंट सीन्स को ट्रिब्यूट दिया नाटू नाटू ने इतिहां स्रच कर रख दिया है क्योंकि बेस्ट गाने के लिए औसकर जीतने वाला पहला भारतिये गाना बन गया है एमेम कीरावानी और चंद्रबोस ने मंच पर आकर कई अवार्ड लिये थे फिलाल तो आसकर अवार्ड में जिस तरीके से नाटू नाटू को एक बार फ़र से सम्मानित किया गया है इस पूरे मामले पर क्या कहना है आपका जो भी आपकी राय है हमारी कॉमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताएं अगर आपने फिल्मी बीट को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिजिए आप हमारा ये वीडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक केजिए बॉलिवुटर टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे हैं फिल्मी बीट झाल